नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब परिवार studentelite में। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको jharkhand gk का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक jharkhand ka aitihasikparichay क्लियर करवाएंगे, जिसमें हम लोग टॉप थर्टी प्रश्न का डिस्कशन करेंगे जो jharkhand के सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है। चलिए देखते हैं प्रश्न संख्या पहला, jharkhand राज्य का नाम jharkhand क्यों पड़ा? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वन एवं झाड़ियों की बहुलता के कारण जो है इस राज्य का नाम jharkhand पड़ा। यानी इस राज्य का नाम jharkhand क्यों पड़ा? तो वन एवं झाड़ियों की बहुलता के कारण जो है इस राज्य का नाम जो है jharkhand पड़ा। प्रश्न संख्या दूसरा, jharkhand प्रदेश का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है, यानी कहाँ मिलता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऐतरेय ब्राह्मण में। ऐतरेय ब्राह्मण में jharkhand प्रदेश का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ऐतरेय ब्राह्मण में। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीसरा, jharkhand शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कब किया गया था? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तेरहवीं शताब्दी में। jharkhand शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख जो है तेरहवीं शताब्दी के ताम्रपात्र में मिलता है, तेरहवीं सदी के ताम्रपात्र में, यानी तेरहवीं शताब्दी में आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे प्रश्न संख्या चार, ऋग्वेद में jharkhand का उल्लेख किस नाम से जो है किया गया है? यानी ऋग्वेद में जो है jharkhand को किस नाम से जाना जाता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, की काटा नाम देशो अनार्थ, या फिर कीकट प्रदेश। कीकट प्रदेश आपका उत्तर क्या हो जाएगा? कीकट प्रदेश या की काटा नाम देशो अनार्थ, ऑप्शन नंबर सी। आगे प्रश्न संख्या पांचवा, निम्न में से किस वेद में jharkhand को व्रात्य नाम से संबोधित किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अथर्ववेद। अथर्ववेद यानी अथर्ववेद में जो है jharkhand को व्रात्य नाम से जो है संबोधित किया गया है। आगे प्रश्न संख्या छह, वैदिक साहित्यों में jharkhand की जनजातियों के लिए निम्न में से किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, असुर। क्या हो जाएगा? असुर। वैदिक साहित्यों में जो है jharkhand की जनजातियों के लिए कौन से शब्द का प्रयोग किया गया है? तो असुर शब्द का प्रयोग किया गया है, ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या सात, देखिए निम्न में से किस वेद में असुरों को लिंग पूजक या शिष्णों का देव कहा गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, असुर समझ रहे हैं जनजाति को कहा गया था। किस वेद में असुरों को लिंग पूजक या शिष्णों का देव कहा गया? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद। क्या हो जाएगा? ऋग्वेद। आगे प्रश्न संख्या आठवां, तुजुके जहांगीरी में झारखंड को, झारखंड के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? Option number A. तुजुके जहांगीरी में जो है झारखंड के लिए खोखरा, क्या हो जाएगा? खोखरा शब्द का प्रयोग किया गया है, खोखरा। तुजुके जहांगीरी जो था वह जहांगीर की आत्मकथा था। क्या था? तुजुके जहांगीरी जो है वह जहांगीर की आत्मकथा है। इसमें झारखंड के लिए खोखरा शब्द का प्रयोग किया गया है, ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न संख्या नौ, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड प्रदेश को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो सबसे पहली बात कौटिल्य का हो जाए। चंद्रगुप्त मौर्य का महासचिव चाणक्य था, उसी का दूसरा नाम कौटिल्य या विष्णुगुप्त भी है। कौटिल्य कौन था? चाणक्य यानी विष्णुगुप्त, जो चंद्रगुप्त मौर्य का महासचिव था। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो है झारखंड प्रदेश को संबोधित किया गया है, वह उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुकुट। क्या हो जाएगा? कुकुट। ऑप्शन नंबर कुकुट, option number D, option number D. आगे प्रश्न संख्या दस, किस ग्रंथ में झारखंड का उल्लेख पुंड्र नाम से किया गया है? तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, ऐतरेय ब्राह्मण। ऐतरेय ब्राह्मण जिसमें सबसे पहले उल्लेख मिलता है, ऐतरेय ब्राह्मण पुंड्र या पुंड के नाम से भी, पुंड्र या पुंड के नाम से, ऑप्शन नंबर बी। आगे प्रश्न संख्या ग्यारह, निम्न में से किस ग्रंथ में झारखंड को किसी दूसरे नाम से संबोधित किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कौटिल्य का अर्थशास्त्र, जिसका डिस्कशन आपने पीछे प्रश्न में किया है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो है झारखंड को कुकुट या कुकुट देश के नाम से संबोधित किया गया है। बाद बाकी जगह जो है, है ना, अकबरनामा हो, चाहे तारीख बंगला हो, चाहे ताहिक चाहे तारीख फिरोज शाही हो, हर एक जगह झारखंड को झारखंड से ही संबोधित किया गया है, है ना। तो अकबरनामा, तारीख बंगला, तारीख फिरोज शाही, यह सब में जो है झारखंड को झारखंड से ही संबोधित किया गया है। किंतु कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो है झारखंड को कुकुट या कुकुट देश के नाम से संबोधित किया गया है, ऑप्शन नंबर ए। आगे प्रश्न संख्या बारह, टॉलमी ने झारखंड को किस नाम से संबोधित किया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मुंडल। अब टॉलमी कौन था? टॉलमी जो था रोमन गणितज्ञ, खगोलशास्त्री, भूगोलवेत्ता था। टॉलमी के अनुसार सूर्य, चंद्रमा और सभी ग्रह पृथ्वी का परिक्रमा करते हैं। तो टॉलमी कौन था? रोमन गणितज्ञ, खगोलशास्त्री और भूगोलवेत्ता था। टॉलमी के अनुसार जो है, टॉलमी ने झारखंड को किस नाम से संबोधित किया? तो मुंडल, ऑप्शन नंबर डी। आगे प्रश्न संख्या तेरह, वायु पुराण में यानी वायु पुराण नामक ग्रंथ में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मुरंड। क्या हो जाएगा? मुरंड। वायु पुराण नामक ग्रंथ में जो है झारखंड को मुरंड नाम से संबोधित किया गया है। प्रश्न संख्या चौदह, विष्णु पुराण नामक ग्रंथ में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? बी, मुंड। क्या हो जाएगा? मुंड। मुंड। विष्णु पुराण नामक ग्रंथ में जो है झारखंड को मुंड से संबोधित किया गया है। किससे? मुंड से। प्रश्न संख्या पंद्रह, फाहियान द्वारा झारखंड का उल्लेख किस नाम से किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कुक्कुटलाड। क्या हो जाएगा? कुक्कुटलाड, है ना। अब फाहियान के बारे में समझते हैं। फाहियान जो था वह एक चीनी यात्री था जो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। फाहियान कौन था? एक चीनी यात्री था जो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था। फाहियान जो है झारखंड का उल्लेख कुक्कुट, कुक्कुट लाड के नाम से करता है। आगे प्रश्न संख्या सोलह, भागवत पुराण में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी, यानी कीकट प्रदेश। क्या हो जाएगा? कीकट प्रदेश। भागवत पुराण में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया? तो कीकट प्रदेश के नाम से। प्रश्न संख्या सत्रह, छोटा नागपुर नाम से झारखंड को निम्न में से किसके द्वारा संबोधित किया गया? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जो है झारखंड को छोटा नागपुर नाम से जो है संबोधित किया गया। प्रश्न संख्या अठारह, इतिहासकार बुकानन ने किस स्थान से लेकर वीरभूमि तक की संपूर्ण पठारी क्षेत्र को झारखंड के रूप में वर्णित किया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कहां तक? बनारस तक। बनारस तक, यानी बनारस से लेकर वीरभूमि तक कहा गया था इतिहासकार बुकानन ने किस स्थान से लेकर वीरभूमि तक, तो बनारस से वीरभूमि तक के संपूर्ण पठारी क्षेत्र को झारखंड के रूप में वर्णित किया है, ऑप्शन नंबर सी। आगे प्रश्न संख्या 19, 1833 में स्थापित दक्षिण पश्चिमी फ्रंटियर एजेंसी का मुख्यालय कहाँ था, जिसे बाद में रांची के नाम से जाना गया? ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, किशुनपुर। क्या हो जाएगा? सी, किशुनपुर। प्रश्न संख्या 20, झारखंड शब्द का प्रथम पुरातात्विक प्रमाण कहाँ से मिलता है? यह पहले भी डिस्कस करवा चुके हैं, तेरहवीं सदी के ताम्रपात्र से। कहाँ से? तेरहवीं सदी के ताम्रपात्र से। झारखंड शब्द का प्रथम पुरातात्विक प्रमाण जो है तेरहवीं सदी के ताम्रपात्र से प्राप्त होता है। प्रश्न संख्या 21, महाभारत काल में झारखंड निम्न में से किस बृहद्रथवंशी सम्राट के अधिकार क्षेत्र में था? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी महाभारत काल में जो झारखंड था वह किसके अधिकार क्षेत्र में था? तो जरासंध के अधिकार क्षेत्र में था। किसके? जरासंध के, है ना, ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या 22, महाभारत के दिग्विजय पर्व में झारखंड की चर्चा किस नाम से की गई? तो पुंडरीक। कौन? पुंडरीक नाम से, ऑप्शन नंबर डी, पुंडरीक नाम से। प्रश्न संख्या 23, महाभारत में झारखंड के लिए निम्न में से कौन सा नाम प्रयुक्त किया गया? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पशुभूमि। क्या हो जाएगा? पशुभूमि। महाभारत में झारखंड के लिए कौन सा नाम प्रयुक्त किया गया? तो पशुभूमि, पुंडरीक। पीछे आप देखे होंगे, पीछे तुरंत प्रश्न संख्या 22 में हमने चर्चा किया था। आगे प्रश्न संख्या 24, झारखंड के सॉरी अशोक के तेरहवें शिलालेख में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, मुरुंड। क्या हो जाएगा? मुरंड। मुरंड हो जाएगा, मुरंड। अशोक के तेरहवें शिलालेख में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया? तो ऑप्शन नंबर ए, मुरंड। प्रश्न संख्या 25, अशोक के तेरहवें शिलालेख में झारखंड को, यहां पर मिस्टेक हुआ था, अशोक के तेरहवें शिलालेख में जो है झारखंड को अटावी, अटावी, हाँ यहां पर मिस्टेक हुआ था, ध्यान दीजिएगा।
हाँ, प्रश्न संख्या 24, यहां पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था। अशोक के तेरहवें शिलालेख में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अटावी। क्या हो जाएगा? अटावी। आगे प्रश्न संख्या 25, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? Option number B. Option number B हो जाएगा मुरुंड। क्या हो जाएगा? मुरुंड। अच्छा, समुद्रगुप्त के बारे में थोड़ा चर्चा हो जाए। समुद्रगुप्त जो था, है ना, जिसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है, समुद्रगुप्त को जो है भारत का नेपोलियन कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 26, 26, तारीखे फिरोज शाही में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया? तो ऑप्शन हो जाएगा आपका बी, झारखंड। तारीखे फिरोज शाही में जो है झारखंड को झारखंड नाम से ही संबोधित किया गया। प्रश्न संख्या 27, तारीखे बंगला में झारखंड को किस नाम से संबोधित किया गया? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, झारखंड के नाम से ही संबोधित किया गया। तारीखे बंगला में झारखंड को झारखंड नाम से ही संबोधित किया गया है। प्रश्न संख्या 28, ह्वेनसांग ने झारखंड के लिए निम्न में से किस शब्द का प्रयोग किया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, की लो ना सु का ला ना, ऑप्शन नंबर सी। ह्वेनसांग जो है यह भी चीनी यात्री था जो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। किसके शासनकाल में? हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री यह भी था। आगे प्रश्न संख्या 29, मलिक मोहम्मद जायसी के निम्न में से किस ग्रंथ में झारखंड शब्द का उल्लेख मिलता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा option number A, Padmavat. Malik Mohammad Jaisi जो थे वह शेर शाह के समकालीन थे। किसके? शेर शाह के। तो मलिक मोहम्मद जायसी के किस ग्रंथ में झारखंड शब्द का उल्लेख मिलता है? पद्मावत। प्रश्न संख्या 30, आईने अकबरी जिसके लेखक कौन है? अबुल फजल। आईने अकबरी में झारखंड के लिए कौन सा नाम प्रयुक्त किया गया? तो कोकरा और खंकराह दोनों, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त दोनों, कोकरा भी और खंकराह भी, उपरोक्त दोनों। तो यह था आपका jharkhand ka aitihasik parichay से संबंधित सभी प्रश्न जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है हर एक परीक्षाओं के लिए jharkhand से संबंधित। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को Like कीजिए और सभी दोस्तों के पास वीडियो को Share कीजिए। और अगर आपको जिस भी चीज़ पर वीडियो चाहिए, जिस टॉपिक पर चाहिए, तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर हमें बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।